Hi everyone, welcome back to my YouTube channel. आप देख रहे हैं हमारा चैनल Paper Hacker। आज का जो वीडियो रहने वाला है Bsc पार्ट थर्ड वालों के लिए third paper physical chemistry important rule है आपका लैम्बर्ट तथा बियर का नियम। ठीक है, लैम्बर्ट और बियर का जो नियम है बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट है आप लोगों के लिए, फाइनल ईयर वालों के लिए है, बहुत ही इम्पोर्टेंट है। Physical chemistry थर्ड पेपर है लैम्बर्ट और बियर का नियम। तो क्वेश्चन के माध्यम से हम लोग समझते हैं। आज का जो हमारा टॉपिक है वो है लैम्बर्ट तथा बियर का नियम। तो सबसे पहले लैम्बर्ट का नियम है, इसको हम देख लेते हैं कि लैम्बर्ट का नियम है क्या। जब कोई मोनोक्रोमेटिक प्रकाश प्रकिरण पुंज किसी समांगी अवशोषण करने वाले माध्यम में प्रवाहित होता है, ठीक है, लैम्बर्ट ने ये बताया कि जब कोई मोनोक्रोमेटिक यानी एक वर्णी प्रकाश पुंज किसी समांगी अवशोषण करने वाले माध्यम में प्रवाहित होता है तो विकिरण की तीव्रता के ह्रास की अवशोषण माध्यम की मोटाई के सापेक्ष विकिरण की तीव्रता के समानुपाती होती है। यानी जो विकिरण की तीव्रता का जो ह्रास होगा उसका जो अवशोषण, अवशोषण माध्यम की जो मोटाई होगी वो विकिरण तीव्रता के समानुपाती होगी। तो गणितीय रूप में हम इसे सॉल्व, अ, डिफाइन कर सकते हैं, अ, minus D I upon D X equal to K I. तो आई जो आपका दिया हुआ है ये आपकी विकिरण की तीव्रता है, एक्स आपका सापेक्ष माध्यम की मोटाई है, D I upon D X विकिरण की तीव्रता के माध्यम की मोटाई है। ठीक है, डी एक्स के सापेक्ष ह्रास की दर और के आपका अवशोषण गुणांक होता है। तो हम इसको लिख सकते हैं A equal to K upon two point three zero three. जो ए है आपका, ये आपका ए विलोप गुणांक है। ठीक है, ए को विलोप गुणांक के लिए यहाँ पे रिप्रेजेंट किया गया है। ठीक है, इसके बाद में बियर का जो नियम होता है तो बियर के नियम को भी समझ लेते हैं। बियर का नियम क्या कहता है देखिएगा, बियर का नियम, लॉ ऑफ बियर। जब कोई मोनोक्रोमेटिक प्रकाश पुंज किसी भी अवशोषण करने वाले माध्यम से प्रवाहित होता है तो विकिरण की तीव्रता की माध्यम के सांद्रता के सापेक्ष ह्रास की जो दर होती है विकिरण की तीव्रता के समानुपाती होती है। ठीक, तो जो गणितीय रूप में फिर हम इसको भी डिफाइन करेंगे तो D I upon D X equal to K dash I. ठीक, तो जहाँ पे सी है आपका, ये जो सी होता है ये अवशोषण माध्यम है, के आपका अवशोषण गुणांक हुआ। ठीक है, के क्या है आपका अवशोषण गुणांक है। ठीक है, तो हम इसको लिख सकते हैं A dash equal to K dash upon two point three zero three. तो ए आपका मोलर विलोप गुणांक है, जो अवशोषण गुणांक को रिफॉर्म करता है। तो लगातार हमारे चैनल के माध्यम से आप लोगों को इसी तरह की वीडियोज़ मिलती रहती हैं जो आप लोगों के लिए इम्पोर्टेंट होते हैं। इम्पोर्टेंट क्वेश्चन भी आप लोगों को दिए जाते हैं और नोट्स भी हमारे चैनल पे प्रोवाइड्स होते हैं। जिन बच्चों को नोट्स चाहिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया है, वहाँ से जाके लिंक फॉलो करने के बाद में नोट्स को डाउनलोड कर सकते हैं।